मैंने हर जगना FD लिखा है Fiscal Deficit को पहली बतायता हूँ आप जानते है Fiscal Deficit क्या होता है Fiscal मतलब होता है Fiscal Deficit मतलब होता है कर्ज तो Fiscal Deficit मतलब सरकार का बताता है सरकार कर्ज तो कितना हम लोग वे रनिंग शाट अफ मनी कितना Fiscal Surplus उतना Extra Surplus मनी Fiscal Deficit कितना है 4% of GDP 2015 में मतलब अगर मैं ले लेता हूँ GDP 2015 और यह हो गया GDP 2016 कुछ simple नंबर लो ना कहां यह सब में आ रहे हैं आप सोच रहे है GDP 2015 को यह लो 100 रुपए है तो अगर GDP 100 रुपए है तो Fiscal Deficit कितना हुआ Fiscal Deficit इसका 4% मतलब 4 रुपए है चल आगे चलते हैं and increased 5% in the year 2016 ठीक है 5% से बढ़ा हो तो मैं समझ गया if GDP increased by 10% तो GDP अगर 10% से increase बात होगे 110 ठीक बात है नबी यहां पह लिगा if the and increase to 5% यह हो गया 5% not increased by increase to 2 तो इसका 5% इसका 4% लिए वैसे इसका 5% तो इसका 5% कितना होगा 10% 11 5% होगे 5.5 ठीक बात नहीं भी यह होगी अपना answer फिर क्या पूचा है if the GDP GDP increased by 10% from 2015 to 2016 the percentage increase in fiscal deficit is तो देखिए आपको में एक simple सी बात आता हूँ छोड़ा सा होच पोच होगे हम सॉरी percentage change होता है final value minus initial value upon initial value into 100 ठीक है भी तो final value कितना होगे 5.5 super minus 4 divided by क्या 4 into 100 कुछ नहीं है रहाइसा तो विशेश कितना आ गया 1.5 1.5 divided by 4 into 100 solve कर तो कितना आ गया 337.50 यह answer ठीक बात भी 37.50 3 by 8 मतलब 37.50 यह छे question का discussion हम लोगों नहीं किया यह 6 के 6 memory based question थे जो mechanical branch में afternoon session में आये थे इसके अलावा भी कुछ doubt होगा या किसी आप answer से मेरे agree नहीं कर सकते तो comment box में बताएंगे अच्छा polite तरीकी से बताएंगे भी और agree करते तो अच्छी बात है नहीं भी करते होंगे तो कोई दिक्कत नहीं बता सकते हैं we'll discuss कोई बड़ी बात नहीं है और जैसे मेरे पास और बाकी कुछन आएंगे हम बाकी वीडियो भी अप्लोड कर देंगे तो यह था हमारा पहले अच्छी एक कोई दिसकोशन थोड़ी दिर में आपके लिए दूसरा वीडियो लिक्के आते हैं बावे अरुबडी टेक केर